Isometric champ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम मोहित वर्मा है। आज के इस वीडियो में हम लोग ऑर्थोग्राफिक से Isometric का तीसरा नंबर क्वेश्चन सॉल्व करने आ रहे हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखने से पहले अगर आपने बाकी के दो वीडियो नहीं देखे हैं तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहें तो वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक बेस लाइन खींचेंगे और यहाँ पे एक बेस लाइन पे पॉइंट लगा के तीन एंगल लेंगे। पहला एंगल 90 डिग्री का, दूसरा एंगल 30 डिग्री का और तीसरा एंगल भी 30 डिग्री का। तो चलिए ये काम हम जल्दी जल्दी कर लेते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमने यहाँ पे रेफरेंस लाइन बना ली है। तो चलिए अब हम समझते हैं कि ये डायग्राम कौन से एंगल में बना हुआ है। दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे टॉप ऊपर बना हुआ है, इसका मतलब ये हमारा थर्ड एंगल में बना हुआ है। आप देख सकते हैं इसका फ्रंट नीचे बना हुआ है और इसका साइड दाएं तरफ बना हुआ है। आप देख सकते हैं कि ये थर्ड एंगल में बना हुआ है, इसका मतलब इसमें कुछ भी चेंज नहीं होगा। आप देख सकते हैं फ्रंट व्यू का बेस इसमें 60 एम है और 60 एम इसमें बाएं तरफ लिया हुआ है, मतलब हमको फ्रंट व्यू का बेस इस तरफ लेना है। आप देख सकते हैं साइड व्यू का बेस इसमें 40 एम दिया हुआ है और साइड व्यू इसमें दाएं तरफ है, मतलब हम साइड व्यू का बेस यहाँ पे लेंगे। तो चलिए अब हम यहाँ पे 60 एम का बेस ले लेते हैं और यहाँ पे 40 एम का बेस लाइन खींच लेते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमने यहाँ पे दोनों बेस लाइन खींच ली है। सबसे पहले हम लोग फ्रंट व्यू का खाली इतना दूर का हिस्सा बनाएंगे, ये वाला एल टाइप की जो आकृति आपको दिख रही है, इसकी हाइट आपको 40 एम दिख रही है। ये वाली आकृति आपको बाएं तरफ बनी हुई दिख रही है, मतलब हमको यहाँ से लेना है इसकी हाइट 40 एम। अब हम स्केल को इसी लाइन के पैरेलल इसके लास्ट पॉइंट तक लेके जाएंगे और यहाँ से लेंगे इसकी हाइट 40 एम। ये लाइन खींच ली हमने 40 एम की। अब हम यह लाइन खींचेंगे। आप देख सकते हैं इसकी हाइट यहाँ पे 20 एम दी हुई है।
ये लाइन खींच ली हमने बीस एम की। अब ये अंदर कितना गया हुआ है तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी टोटल लंबाई आपको साठ एम दिख रही है, लेकिन इसकी प्रोजेक्शन जो ऊपर जा रही है उसकी दूरी आपको चालीस एम दिख रही है, मतलब इसकी दूरी यहाँ पे चालीस एम है। तो अब हम ऐसा करेंगे कि स्केल को इसी लाइन के पैरेलल पॉइंट तक लेके जाएंगे और यहाँ से लेंगे इसकी दूरी चालीस एम। ये लाइन खींच ली हमने। अब हम इसकी दूरी लेंगे। इसकी दूरी कितनी है तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी दूरी चालीस एम है, लेकिन नीचे वाले की दूरी साठ एम है। अगर हम लोग साठ में से चालीस एम घटा देंगे तो इसकी दूरी बीस एम बचेगी। चलिए अब हम बीस एम की लाइन इधर खींचते हैं। ये लाइन खींच ली हमने। फाइनली अब हम इन दोनों पॉइंट्स को भी आपस में जोड़ देंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा इतना दूर का हिस्सा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम ये वाला रेक्टेंगल बॉक्स बनाएंगे। आप देख सकते हैं इसकी जो बेस लाइन है वो हमने ये खींच रखी है, इसकी जो ये वाली हाइट है वो हमने ये ले रखी है। अब हम इसकी ये वाली हाइट खींचेंगे। इसकी हाइट भी आपको बीस एम ही दिख रही है। आप देख सकते हैं इसकी प्रोजेक्शन इधर ही आ रही है। तो अब हम स्केल को इसी लाइन के पैरेलल इसके लास्ट पॉइंट तक लेके जाएंगे और वहाँ से लेंगे इसकी हाइट बीस एम। फाइनली अब हम इन दोनों पॉइंट्स को भी आपस में जोड़ देंगे। ये लाइन जोड़ दी हमने। अब हम लोग इसका टॉप व्यू बनाएंगे। टॉप व्यू में आपको एक रेक्टेंगल बॉक्स दिख रहा है। जो रेक्टेंगल बॉक्स का बेस लाइन है वो हमने ये खींच रखा है। तो चलिए अब हम रेक्टेंगल बॉक्स का ये वाला लाइन खींचते हैं। आप देख सकते हैं इसकी लंबाई आपको चालीस एम दिख रही है। तो अब हम ऐसा करेंगे कि स्केल को इस लाइन के पैरेलल इसके लास्ट पॉइंट तक लेके आएंगे और वहाँ से लेंगे इसकी हाइट चालीस एम। ये लाइन खींच ली हमने। अब हम ऐसी ही लाइन यहाँ से भी खींच लेंगे। ये दोनों लाइन खींच ली हमने। फाइनली अब हम इसको भी इससे जोड़ देंगे, मतलब इन दोनों पॉइंट्स को भी आपस में जोड़ देंगे। ये लाइन खींच ली हमने। तो दोस्तों आप ध्यान से देखना, आपको यहाँ पे दो रेक्टेंगल बने हुए दिख रहे हैं, मतलब एक तो रेक्टेंगल टेपर है और दूसरा रेक्टेंगल फ्लैट है। अब इसमें टेपर इस साइड बनेगा या इस साइड, तो दोस्तों ये आपको अभी थोड़ी देर में पता चल जाएगा। फिलहाल के लिए हम लोग अभी इस साइड को टेपर मान के चल रहे हैं। ये जो टेपर लाइन आपको दिख रही है, इस वाली लाइन को हम इसको इससे जोड़ देते हैं।
ये टेपर लाइन खींच ली हमने। अब इसकी चौड़ाई कितनी है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसकी चौड़ाई यहाँ पे दी नहीं है, मगर अगर हम लोग इसकी प्रोजेक्शन इस तरफ लेंगे तो आप पाएंगे कि इसकी चौड़ाई आपको बीस एम दिख रही है। तो अब हम ऐसा करेंगे कि यहाँ से बीस एम की दूरी पे एक पॉइंट लगा लेंगे। ये पॉइंट लगा लिया हमने। अब हम ऐसे ही पॉइंट यहाँ पे भी लगा लेंगे। फाइनली अब हम इन दोनों पॉइंट्स को भी आपस में जोड़ देंगे। ये लाइन जोड़ दी हमने। दोस्तों आप ध्यान से देखना, हमने ये वाला टेपर हिस्सा बना लिया है। इसकी लंबाई आपको जो चालीस एम दिख रही है, लेकिन अगर आप खाली इसकी दूरी देखोगे तो आप पाओगे नीचे बीस एम दिया है, मतलब ऊपर ही बीस एम होगा। ये डायग्राम अभी थ्री डी में बना हुआ है, तो मतलब हमको यहाँ से भी नीचे बीस एम की एक लाइन खींचनी पड़ेगी, यहाँ से भी इसको जोड़ना होगा और यहाँ से भी इसको जोड़ना होगा। तो चलिए अब हम यहाँ से पहले बीस एम की एक लाइन खींचते हैं नीचे। ये लाइन जोड़ दी हमने। फाइनली अब हम इन दोनों पॉइंट्स को भी आपस में जोड़ देंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये हमारा Isometric बनकर तैयार हो चुका है। अगर आप इसको फ्रंट व्यू से देखोगे तो आप पाओगे कि यहाँ पे आपको एल टाइप की आकृति दिख रही है और ये वाला जो ट्रायंगल है आपको ये भी दिख रहा है। अब दोस्तों इस बात का ध्यान देना कि जैसा कि मैंने आपको बोला था कि ये वाला ट्रायंगल आगे क्यों नहीं बनेगा, तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो एल टाइप की आकृति आपको दिख रही है वो इस वाले डायग्राम में डार्क बनी हुई है। अगर हम इसके इस भाग को आगे की तरफ बनाएंगे तो यह चित्र कुछ इस तरीके का दिखेगा। आप देख सकते हैं इस समय फ्रंट व्यू में ये वाली लाइन डार्क बनी हुई है। अगर इसके फ्रंट व्यू में ये वाली लाइन हिडन बनती तब हम ये वाला डायग्राम बनाते हैं, लेकिन इसमें हिडन लाइन नहीं बल्कि डार्क लाइन बनी हुई है, इसलिए हमने ये वाला डायग्राम बनाया है। फाइनली ये क्वेश्चन हमारा यहीं पे कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल भी होगी, मगर अगर आपको अभी भी इस टॉपिक में कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अब आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।